क्वेश्चन नंबर थर्ड है फाइंड, क्वेश्चन नंबर थर्ड है find five rational numbers between three upon five and four upon five. Three upon five और फोर अपान फाइव के बीच में फाइव rational number ज्ञात कीजिए। फाइव rational number को लिखिए। पिछले क्वेश्चन में हमने आपको बताया है कि किसी भी दो rational number के बीच में इनफाइनाइट rational number पाए जाते हैं। देखिए थ्री अपॉन फाइव और फोर अपॉन फाइव है, आइए सॉल्व करते हैं इसको। देखिए थ्री अपॉन फाइव और दूसरा है फोर अपॉन फाइव। देखिए फाइव पूछ रहा है और दोनों का डिनोमिनेटर सेम है। जब दोनों का डिनोमिनेटर सेम है तो देखिए फाइव पूछ रहा है तो हमें सिक्स से इसके इसके भी न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में और इसके भी न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में फाइव पूछ रहा है तो सिक्स से मतलब एक ज़्यादा से मल्टीप्लाई कर देंगे हम इसको, upon six upon six equal to, देखो थ्री सिक्स जा एटीन और फाइव सिक्स जा कितना हुआ thirty, into six upon six, four six जा ट्वेंटी फोर और फाइव सिक्स जा थर्टी। देखिए डिनोमिनेटर सेम है। देखिए एटीन के बाद लिखना शुरू करिए, nineteen upon thirty, twenty upon thirty, twenty one upon thirty, twenty two upon thirty, twenty three upon thirty और ट्वेंटी फोर अपान थर्टी। ये देखिए सिक्स हो गया, यहाँ ट्वेंटी इतना ही लिखना है हमें, फाइव rational number लिखना है। तो ये देखिए nineteen upon thirty, twenty upon thirty, twenty one upon thirty, twenty two upon thirty, twenty three upon thirty, ये फाइव rational number हो गए इनके बीच में। तो इस तरह से आप किसी भी दो rational number के बीच में इनफाइनाइट rational number को आप प्राप्त कर सकते हैं। अगर इसके बीच में टेन पूछता, मान लीजिए इसके बीच में अगर टेन पूछता तो आप सीधे इसमें, जैसे मान लीजिए टेन रेशनल नंबर लिखना है, पूछ रहा है थ्री अपॉन फाइव और फोर अपॉन फाइव में टेन rational number निकालना है इसके बीच में, तो इसमें इलेवन से मल्टीप्लाई कर देते हैं दोनों में, इलेवन अपॉन इलेवन से, ये कितना हो जाता, थ्री इलेवन जा थर्टी, थ्री अपॉन ए हो गया फिफ्टी फाइव और ए हो गया फोर्टी, इलेवन फोर जा forty four upon fifty five. अब यहाँ जब आप लिखना शुरू कर दिए थर्टी थ्री के बाद thirty four upon fifty five, thirty five upon fifty five, thirty, इस तरह से thirty six, thirty seven, thirty eight, thirty nine कर करके forty three upon forty, fifty five, thirty three upon fifty five, इस तरह से करके आप दस rational number आप इसके बीच में निकाल सकते हैं।
तो स्टूडेंट्स ऐसे आप करिएगा।